बिहार के दिग्गेज नेता स्रीमान रगुबर प्रसाथ सीं वे अब हमारे बीच नहीं रहे हैं मैं उनको नमन करता हूँ रगौंस बावो के जाने से बिहार और देश की राजनीती में सुन्ने पैदा हुआ जमीन से जुड़ा व्यक्तित्व गरीबी को समझने माला व्यक्तित्व पूरा जीवन बिहार के संगर्ष में बिताया जिस विचारधारा में वो पले बड़े जीवन भर उसको जीने का उन्होंने प्रयास किया मैं जब भारती जनता पार्टी के संगठं के कारकरता के रूप में काम करता था उस काल से मेरा उनका निकट परिचर रहा अनेक टिवी डिबेट में काफी बाद विवात संगर्ष करते रहते थे हम लोग बाद में वो केंद्रिय मंत्री मंदल में थे यूपी एक में गुजरात के मुख्यमंत्री के नाते भी उनके साथ लगाता और संपर्ग में रहता था विकास के कामों को ले करके और पिछले तीन-चार दिन से वे चर्चा में भी थे उनके स्वास्थलाब के लिए बैस्वयम भी चिंता करता था लगाता और जानकारिया लेता रहता था और मुझे लगता था बहुत ही जल ठीक होकर के वो वापिस बिहार की सेवा में लग जाएंगे लेकि उनके भीतर एक मन्थन भी चल रहा था जिन आदर्शों को ले करके चले थे जिन के साथ चले थे उनके साथ चलना अब उनके लिए संबव नहीं रहा था और मन पूरी तरह उस जद्दो जहायद में था और तीन-चार दिन पहले उन्होंने अपनी भावना को चिठी लिकर के प्रगट भी कर दिया लेकिन साथ साथ भीतर अपने ख्षेत्र के विकास की भी उतनी ही चिनता थी तो उन्होंने विहार के मुख्यमंत्री जी को अपनी एक विकास के कामों के सुची भेज दी विहार के लोगों की चिनता विहार के विकास की चिनता उस चिठी में प्रगट होती है मैं नितिश जी से जुरूर आग्रह करूंगा कि रगवांश प्रसाज जी ने अपनी आखरी चिठी में जो भावनाय प्रगट की है उसको परिपूर्ण करने के लिए आप और हम मिलकर के पुरा प्रयास करें क्योंकि पूरी तरह विकास की ही बाते उन्होंने लिखी थी उसक करें आगा करें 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 करें